हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग, नमस्कार, जय हिंद, राधे राधे, जोहार। मैं आपका जीएस एजुकेटर रोहित कुमार स्वागत करता हूं upadda247 पे। तो रोज की भांति आज फिर से हम लोग जुड़े हैं रात 8 बजे, जहां आप देख रहे हो UPSSSC PET को लेकर। अब देखा जाए तो पैट बहुत नजदीक है आपके लिए, क्योंकि बमुश्किल से 15 दिन मानकर चले हम, और 15 दिन में क्या आपने मेहनत करा है, क्या आपने पढ़ा है, गेम ओवर, है ना। तो क्या आपने मेहनत किया है वो सारा का सारा दूध का दूध पानी का पानी क्लियर हो जाएगा, है ना। क्लास की शुरुआत करें एक खूबसूरत कोटेशन के साथ। कहते हैं अपने लक्ष्य के लिए जोशीले और जुनूनी बनिए, विश्वास रखिए, परिश्रम का फल हमेशा सफलता ही है, यानी मीठा ही हम जो कहते हैं, है ना। तो आज देखते हैं कि वो बंदा जो पैट को टारगेट किए हुए है, या आप जिस भी एग्जाम की टार-, को टारगेट किए हुए, क्योंकि आने वाले समय में 30 तारीख को बीपीएससी भी है बिहार में, और बिहार सीजीएल भी है, झारखंड में सीजीएल भी है, बहुत सारे पेपर हैं। तो जुड़िए हमारे साथ और देखते हैं कि आज क्या होना है और कितने ऐसे बच्चे हैं जुनूनी जो वाकई में। और आज का सेशन पता है बहुत आसान रहने वाला है सेशन आज का, बहुत आसान। अंजलि जी क्लास लेने में कोई दिक्कत नहीं है, एंजॉय करिए भरपूर और सीखिए, क्योंकि जितने भी सवाल मिलेंगे आपको एग्जाम ओरिएंटेड मिलेंगे। लास्ट एक दो दिन छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, फर्क नहीं पड़ेगा, नुकसान नहीं होगा आपका, ये ग-, बिल्कुल। और अभी तक आपने अड्डा का ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो आप इसे डाउनलोड जरूर करें, जिससे आपको मैक्सिमम फायदा प्रॉफिट होगा, चाहे करंट अफेयर्स हो, डेली क्विज हो, जॉब अलर्ट हो, या फिर सब्जेक्ट वाइज क्विजेज हो। और पहली बार अगर आप upadda247 पे आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए, जिससे क्लास के बारे में आपको बिल्कुल पता चले, है ना, नोटिफिकेशन मिलता रहे, ठीक है। तो आज है 4000 प्रश्नों की श्रृंखला सीरीज नंबर 34 और मॉडल नम-, पेपर नंबर 13। मैं हमेशा कह रहा हूं, जिस दिन से यह मॉडल पेपर शुरू हुआ है, आप अपने नोट में विथ डेट मेंशन कर लेना, आपको एग्जाम में क्वेश्चन <coughs> रखे हुए मिलेंगे, बिल्कुल एकदम एग्जाम ओरिएंटेड, ठीक है। तो क्लास की शुरुआत, और सबसे पहले आप सबको नवरात्रि की हार्दिक बधाई, हार्दिक शुभकामनाएं। इस बार का जो पैट हो या पेपर हो बिल्कुल जबरदस्त हो और सिलेक्शन लें अगले नवरात्रि तक जो भी एग्जाम हो, क्योंकि देखा जाए तो पैट का रिजल्ट आ जाएगा और इसके बाद एक साल तक एग्जाम ही एग्जाम है यूपी में, तो सिलेक्शन जरूर लें, है ना। चलिए सवाल नंबर वन आपके सामने ये रहा कि who was the first president of Harijan Sevak Sangh. Harijan Sevak Sangh के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? Mahatma Gandhi, B R Ambedkar, Ghanshyam Das Birla या ठक्कर बापा? क्वेश्चन नंबर एक। चलिए बताइए क्या होगा। Who was the first president of Harijan Sevak Sangh? Harijan Sevak Sangh के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? Mahatma Gandhi, B R Ambedkar, Ghanshyam Das Birla या ठक्कर बापा? नितेश जी रोज के रोज पीडीएफ मिलता है मेरे भाई। तो बहुत आसान सवाल है जिसमें से लगभग लोग क्लीन बोल्ड हुए हैं, लगभग लोग क्लीन बोल्ड हुए हैं। और आपको पता होनी चाहिए कि हरिजन सेवक संघ की स्थापना नहीं, क्या पूछा है? प्रथम अध्यक्ष पूछा है। क्या पूछा है? प्रथम अध्यक्ष पूछा है मेरे भाई। तो महात्मा गांधी हरिजन सेवक संघ के संस्थापक अध्यक्ष थे। और याद रखिएगा, सही है क्या? सही है क्या? ये संस्थापक अध्यक्ष थे। हरिजन सेवक संघ भारत में अस्पृश्यता को मिटाने के लिए 1932 में गांधी जी ने इसकी स्थापना की और इसका मुख्यालय दिल्ली के किंग्सवे कैंप में है और घनश्याम दास बिड़ला को अध्यक्ष बनाया गया था। ठीक है, जब पहला अधिवेशन हुआ, जब पहला अधिवेशन हुआ तब जाकर अध्यक्ष किसे बनाया गया था? घनश्याम दास बिड़ला को। ठीक है, याद रखिएगा। आ जाओ नेक्स्ट। लोक अदालत पहली बार किस राज्य में आयोजित की गई थी? Maharashtra, Gujarat, Bihar, Kerala. Question number two. चलिए, तो लोक अदालत पहली बार किस राज्य में आयोजित की गई थी? लोक अदालत की बात करें तो पहली बार गुजरात में आयोजित की गई थी। लोक अदालत कहां पे? गुजरात में। लोक अदालत कहां पे किया गया? गुजरात में। याद रहेगा, लोक अदालत पहली बार गुजरात में। एक क्वेश्चन और बनेगा सर, जनहित याचिका। जनहित याचिका पहली बार जनहित याचिका भारत में किसने शुरू की या जनहित याचिका के जनक किन्हें मानते हैं? तो आपको याद होगा जनहित याचिका के जनक जिन्हें हम पीआईएल कहते हैं, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन कहते हैं, इनके अध्यक्ष कौन है? सॉरी, इनके जनक कौन है? तो आपको याद होगा भगवती, है ना। कौन है बताओ जरा?
कौन है बताओ? पीआईएल के जनक कौन है? जय माता दी मेरे भाई। पीआईएल के जनक पीएन भगवती, पीएन भगवती। अब देखोगे पीआईएल मतलब क्या हो गया, full form public interest litigation, interest litigation, litigation, public interest litigation, ठीक है, याद रखना पीएन भगवती। नेक्स्ट की बात करें तो 1976 में 42वें संशोधन के द्वारा भारतीय संविधान में आर्टिकल 19 ए का जोड़ा गया, जिसके द्वारा शासन से अपेक्षा की गई कि भारत को कोई भी नागरिक आर्थिक या किसी अन्य अक्षमताओं के कारण न्याय से वंचित ना रह जाए। मतलब क्या है कि सबको फ्री लीगल एड, मुफ्त कानूनी सहायता, किसमें? आर्टिकल नंबर 19 का में, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट, राज दरबार में किसने सिजदा एवं पैबोस की प्रथा प्रारंभ की? कुतुबुद्दीन ऐबक, अलाउद्दीन खिलजी, इल्तुतमिश या बलबन? क्वेश्चन नंबर 3। चलिए जल्दी, क्या हो गया, क्यों गंगा जमुना बहा रहे हो? तो आप देखोगे राज दरबार में किसने सिजदा और पैबोस की प्रथा शुरू की, आपको याद होगा बलबन ने। बलबन ने सिजदा और पैबोस साथ में नवरोज, साथ में नवरोज की प्रथा आरंभ की। याद होगा आपने बलबन के बारे में कि बलबन ने राजत्व सिद्धांत का दिया और इसने रक्त और लौह नीति अपनाई, रक्त और लौह नीति अपनाई, रक्त और लौह नीति अपनाई। तो ये जो सिजदा और पैबोस है ये कैसा एटिक्वेट है, रीति रिवाज है? तो पारसियन यानी फारसी रीति रिवाज, फारसी रीति रिवाज क्या है मेरे भाई? फारसी रीति रिवाज, याद रखिएगा, फारसी रीति रिवाज है, ठीक है। सिजदा और पैबोस किसने शुरू किया था? बलबन ने शुरू किया था, याद रखिएगा। कुतुबुद्दीन ऐबक की बात करें तो यह फाउंडर है स्लेव डायनेस्टी का संस्थापक, और इल्तुतमिश की बात करें तो यह रियल फाउंडर है, वास्तविक संस्थापक है, रियल फाउंडर है, वास्तविक संस्थापक है, याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर है ना। इल्तुतमिश ने तुर्कान ने चहलगानी चालीसा को शुरू किया, बलबन ने चालीसा को समाप्त किया था, बलबन ने जो चालीसा था समाप्त किया था। तो आप जितना याद रख सकते हो वो आपके ऊपर निर्भर करता है ना। नेक्स्ट की बात करें, कोमूर नहर किस राज्य में स्थित है? आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, बिहार। क्वेश्चन नंबर 4। चलिए जल्दी। आर्यन जी आप क्या करते हो, मतलब देखते रहते हो कौन नकल करते कौन नहीं नकल करते क्या? भैया पढ़ने के लिए आए हो, पढ़ लो ना, क्यों दिमाग लगाते हो?
है ना? क्यों एक्स्ट्रा दिमाग लगाते हो मेरे भाई, पढ़ने के लिए आए, पढ़ लो ना। देखो आप क्लीन बोल्ड कैसे होते हो, यहाँ कोमूर नहर है, कई लोगों के दिमाग में आएगा कैमूर, जबकि भा-, बिहार में कैमूर नेशनल पार्क है। कैमूर नेशनल पार्क आपको याद होगा, कैमूर नेशनल पार्क, और आप बिहार लगा रहे हो, ये बिहार लगा रहे हो, जबकि कैमूर बिहार में है, ये है कहां? ये आंध्र प्रदेश में है। कोमूर नहर कहां पे? आंध्र प्रदेश में, जबकि बिहार कैमूर है। अब क्या लगा रहे हो भाई? कैमूर। ये कैमूर है क्या, जरा बताओ, कैमूर है क्या, कोमूर है? तो कंफ्यूजन इसी में होता है मेरे भाई एग्जाम हॉल में। यही सब क्वेश्चन देखते हैं और गलती करके आते हैं, कॉन्फिडेंट रहते हैं कि सर मेरा तो हो ही जाएगा, हमने कमूर नहर, भाई कैमूर है। तो आप देखो बकिंघम नहर मैंने पढ़ाया आपको कई बार, इसीलिए कहते हैं कि जो मेरे एक्सप्लेनेशन है, जो मेरे एक्सप्लेनेशन है इस पर आप जरूर देखिए। तो बकिंघम नहर को कोमूर नहर भी कहा जाता है या कोमूर नहर को बकिंघम नहर कहा जाता है, जो सात सौ छियानवे किलोमीटर लंबी ताजी जल नौगम्य नहर है, जो कहां पे? आंध्र प्रदेश में देखने को मिलता है। आंध्र प्रदेश से कहां? तमिलनाडु के, आंध्र प्रदेश से तमिलनाडु, ठीक है, आ रही बात समझ में? आंध्र प्रदेश से तमिलनाडु, ठीक है। चलिए आगे देखिए, नेक्स्ट की बात करें। संतानोत्पत्ति को कम करने के लिए पुरुष नसबंदी को क्या कहा जाता है? What is the male vasectomy called to reduce fertility? Vasectomy, tubal ligation या बंध्याकरण या all of this. Question number 5। चलिए बताइए क्या होगा, बताइए। तो आप देखोगे कि सर संतानोत्पत्ति को कम करने के लिए पुरुष नसबंदी को क्या कहा जाता है? वैस्कोटॉमी। ये क्या है? ये बच्चे फीमेल, ये क्या है? स्टेरिलाइजेशन, बंध्याकरण, ये फीमेल के लिए है। तो बहुत आसान है, ये फीमेल के लिए और ये मेल के लिए, ये फीमेल के लिए, ये मेल के लिए, ठीक है। आ जाओ, ऑल कैसा लगा रहे हो? कौन लगा दिया? नितेश जी ऑल क्यों लगा दिया मेरे भाई, है ना? नेक्स्ट, तो नसबंदी को जन्म नियंत्रण की एक अस्थायी विधि माना जाता है जिसे एक पुरुष या महिला चुन सकती है। हालांकि नसबंदी या ट्यूबल बंधाव महिलाओं के लिए और पुरुषों के लिए पुरुष नसबंदी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पुरुष नसबंदी कहा जाता है, याद रखिए। इसलिए कहते हैं कि आप क्वेश्चन बनाने के पहले हमेशा याद रखिएगा कि सवाल को या क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ें, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ें, मैं लिख दे रहा हूं, अच्छे से पढ़ें ताकि मैक्सिमम मार्क्स उठा सको आप। अच्छे से पढ़ें, है ना।
च्यवनप्राश औषधि को किस शास्त्र के आधार पर तैयार की गई है? ऋग्वेद, अथर्ववेद, चरक संहिता या नवनीतकम? क्वेश्चन नंबर सिक्स, जल्दी जरा बताओ। तो च्यवनप्राश औषधि की बात करें तो चरक संहिता आपको याद होगा, ये क्या है? एक साहित्य, कैसा शास्त्र है ये? तो आपको याद होगा कि चिकित्सा शास्त्र है चरक संहिता। कौन है? चरक संहिता। क्या होगा? चरक संहिता। क्या है मेरे भाई? चरक संहिता याद रहेगा, क्या है? चरक संहिता, है ना। तो आचार्य चरक को चिकित्सा के जनक कहा जाता है। उनके प्रसिद्ध कृति चरक संहिता को आयुर्वेद का विश्वकोश माना जाता है। क्या माना जाता है? Encyclopedia of Ayurveda, encyclopedia of Ayurveda. ठीक है, नेक्स्ट की बात करें, दीन इलाही का प्रधान पुरोहित कौन था? Who was the head priest of Din Ilahi? Bairam Khan, Todarmal, Abul Fazl, Birbal. Question number सात। क्वेश्चन टफ नहीं है, मैं हमेशा कहता हूं क्वेश्चन टफ नहीं है, बस आप हड़बड़ कर बैठते हो, गलती कर बैठते हो, जल्दीबाजी में क्वेश्चन गलती करते हैं बस, और कुछ नहीं है। बताइए क्या होगा? तो दीन इलाही का प्रधान पुरोहित की बात करें अबुल फजल और बीरबल पहला हिंदू है, पहला हिंदू जिन्होंने इस धर्म को स्वीकार किया। ठीक है, अबुल फजल की बात करें तो आपको याद होगा अकबरनामा, अकबरनामा लिखा, और अकबरनामा का तीसरा खंड क्या है? आईन अकबरी, आईन ए अकबरी है, आपको याद होगा, है ना। टोडरमल, राजा टोडरमल जो फाइनेंस मिनिस्टर था किसका? अकबर का, है ना, याद रखना बिल्कुल। अबुल फजल, क्या होगा मेरे भाई? अबुल फजल। नेक्स्ट, किस अर्थशास्त्री ने पहली बार राजनीतिक अर्थशास्त्र शब्द का इस्तेमाल किया है? Which economist first used the term political economics? Alfred Marshall, Adam Smith, Professor Pigou या चाणक्य? क्वेश्चन नंबर आठ। चलिए चलिए जल्दी। तो किस अर्थशास्त्री ने पहली बार राजनीतिक अर्थशास्त्र का इस्तेमाल किया? प्रोफेसर पीगू ने। ये कौन है? ये फादर है इकोनॉमिक्स के। आप चाणक्य भी लगाओगे, आप चाणक्य भी लगाओगे जो गलत होगा, क्योंकि चाणक्य अर्थशास्त्र लिखता जरूर है, अर्थशास्त्र लिखता जरूर है, लेकिन चाणक्य के अर्थशास्त्र से हमें मौर्य वंश के राजनीतिक, मौर्य वंश के प्रशासन, प्रशासन या राजनीतिक के बारे में जानकारी मिलती है, राजनीतिक के बारे में जानकारी मिलती है। क्या होगा? प्रोफेसर पीगू इज करेक्ट। क्या होगा? प्रोफेसर, इसलिए कहते हैं सवाल पढ़िए, ये आपसे नहीं पूछा, कहीं पूछा क्या कि भाई, कहीं पूछा ये अर्थशास्त्री नहीं था, ये कौन था? ये बहुत बड़ा प्रकांड विद्वान था, ठीक है, जिनका नाम कौटिल्य या विष्णुगुप्त है। कौटिल्य या विष्णुगुप्त है, याद रखिएगा। नेक्स्ट, याद रखना पाँच सवाल, पाँच सवाल आपके इकोनॉमिक्स से रहेंगे, पाँच सवाल आपके इकोनॉमिक्स से रहेंगे। किसमें? तो पैट में पाँच सवाल इकोनॉमिक्स से रहेंगे, पाँच क्वेश्चन इकोनॉमिक्स से, तैयार रहना पड़ेगा आपको इकोनॉमिक्स के लिए भी, ठीक है, है ना, याद रखिएगा। तो एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र के जनक या पूंजीवाद के जनक कहते हैं, जबकि अल्फ्रेड मार्शल को कल्याणकारी अर्थशास्त्र वेलफेयर इकोनॉमिक्स के बारे में। और आपको याद होगा कल्याणकारी अर्थशास्त्र वेलफेयर इकोनॉमिक्स की बात करें तो भारत में पहली बार उन्नीस सौ अंठानवे में नोबेल प्राइज, नोबेल प्राइज मिलता है। तो किस भारतीय को सबसे पहली बार नोबेल प्राइज मिल रहा था बताओ जरा सा। आर्यन को लगता है ब्लॉक करना पड़ेगा, ये ना पढ़ ना पाएँगे बिल्कुल। अभी मैं, अभी मैं ब्लॉक कर दूँगा बिल्कुल। अनर्गल कमेंट मत करो, पढ़ना, पढ़ना है तो पढ़ो ना, तो बिल्कुल अनर्गल कमेंट मत करो, मुझे पता है क्या कर रहे हो आप सब। बताओ किन्हें मिला था नोबेल का प्राइज? अरे अमर्त्य सेन, अमर्त्य सेन, जिनको 1999 में भारत रत्न भी मिला है, याद रखिएगा 1999 में भारत रत्न भी मिला है। नेक्स्ट, भारत में पहला खुला विश्वविद्यालय कौन सा है? इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय, आंध्र प्रदेश मुक्त विश्वविद्यालय, नालंदा मुक्त विश्वविद्यालय या पंतनगर विश्वविद्यालय? क्वेश्चन नंबर 9, जल्दी। तो पहला खुला विश्वविद्यालय आंध्र प्रदेश मुक्त विश्वविद्यालय, पंत विश्व, पंतनगर विश्वविद्यालय ये पहला एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, पहला एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है। पहला एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी कौन है? पंतनगर है। नालंदा मत लगाना, नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी नहीं है मेरे भाई, नालंदा आज खुला है, ये नालंदा विश्वविद्यालय आज खुला है, तो क्या होगा? आंध्र प्रदेश। सबसे बड़ा ओपन यूनिवर्सिटी अगर बात करें तो इग्नू सबसे बड़ा कौन है? इग्नू है, है ना। तो आप देख सकते हो अठारह सौ अच्छा आगे देखो, स्वचालित एयर ब्रेक का आविष्कार किसने किया था? George Westinghouse, Elisha Otis, John Logie Baird या लुई पास्चर? क्वेश्चन नंबर 10। चलिए, खुला मतलब होता है मेरे भाई कि आप घर बैठे अपने डिग्री ले सकते हो, आपने एडमिशन ले लिया, आप घर बैठे तैयारी करिए, कोई भी एडमिशन ले सकता है और कोई भी पढ़ाई कर सकता है, ये खुला का मतलब है, ठीक है।
तो स्वचालित एयर ब्रेक का आविष्कार की बात करें, जॉर्ज वेस्टिंगहाउस। एलिसा ओटिस ने क्या किया था? तो आपको याद होगा लिफ्ट। लिफ्ट का आविष्कारक कौन है? एलिसा ओटिस। एलिसा ओटिस है, लिफ्ट है। एलिसा ओटिस लिफ्ट है, बी मत लगाना, ये लिफ्ट है मेरे भाई। और जॉन लोगी बेयर्ड टेलीविजन कौन है जरा बताओ कमेंट बॉक्स में, ठीक है, याद रखिएगा बिल्कुल, देख लो। तो 1872 में जॉर्ज वेस्टिंगहाउस ने ट्रिपल वाल्व का आविष्कार करके प्रत्येक कार को अपने खुद के हवा सिलेंडर से लैस करके एयर ब्रेक का आविष्कार किया था, एयर ब्रेक का आविष्कार किया था, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए, खेल गोपाल किस राज्य से संबंध प्रसिद्ध लोक नृत्य है? नागालैंड, तमिलनाडु, केरल, असम। क्वेश्चन नंबर 11। चलिए जल्दी, क्या हो रहा है, टेंशन बढ़ रहा है क्या आपका? खेल गोपाल किस राज्य से? मैं कई बार बता चुका हूं मेरे भाई, कई बार बताया हूं मैंने कि नमक से याद रखेंगे तो तीन ट्रिक निकलता है। बताया था मैंने कि गुजरात किसके प्रोडक्शन में नंबर वन है, गुजरात किसके प्रोडक्शन में नंबर वन है, तो नमक के प्रोडक्शन में, मूंगफली के प्रोडक्शन में, कपास के प्रोडक्शन में गुजरात नंबर वन है। फिर नमक की बात करें तो नमक से कई सारे डांस निकलेंगे असम के। नट पूजा कई बार पढ़ाया मैंने, नट पूजा, महारास या खेल गोपाल, खेल गोपाल या केली गोपाल, केली गोपाल, बिहू, ये सब क्या है? सब फोक डांस है असम का, फोक डांस है असम का। अरे बात है समझ में। जबकि सतारिया क्लासिकल है मेरे भाई, जो सतारिया है, जो सतारिया है ये क्या है? क्लासिकल है, याद रखिएगा। नेक्स्ट ये देख लो, बिहू, बिछुआ, नट पूजा, महाराष्ट्र, कली गोपाल, बगुरुम्बा, नागा, खेल गोपाल, ये सब के सब कहाँ है? असम के फोक डांस है, असम के फोक डांस है, है ना। चलिए आ जाओ आगे। राष्ट्रीय जनसंख्या आयोग का अध्यक्ष कौन होते हैं? मंत्री परिषद, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, गृह मंत्री। क्वेश्चन नंबर 12। चलिए, इसीलिए मेरे क्लास में बच्चे कम आते हैं, क्योंकि ना उनको आदत होती है छोटे छोटे क्वेश्चन, जो आसान क्वेश्चन है, जो आप जानते हो। बताओ तो मैं वही सारे क्वेश्चन ले आऊं भाई। वो लास्ट में 4-5 दिन जब बचेगा ना आपका पैट में, तब मैं वो सारा का सारा रिवीजन करा दूंगा, परेशान ना हो। ये सब क्वेश्चन ना हो, स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, आपको दिखेंगे पेपर में, ठीक है। तो बहुत आसान, प्रधानमंत्री होते हैं। कौन होते हैं? प्रधानमंत्री होते हैं। कौन है? प्रधानमंत्री। राष्ट्रीय जनसंख्या आयोग भारत सरकार का एक कमीशन आयोग है, जिसकी स्थापना 11 मई 2000 ईस्वी को की गई थी। इसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है।
प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है, याद रखिएगा। नेक्स्ट, लोकसभा का स्पीकर किसके द्वारा चुना जाता है? क्वेश्चन नंबर तेरह, थर्टीन। चलिए जल्दी जल्दी बताओ। सर यूपी पीजीटी का पेड कोर्स मिल सकता है क्या? हाँ स्टूडेंट लाइफ बिल्कुल मिल जाएगा मेरे भाई, बिल्कुल मिल जाएगा आपको। तो आप देखोगे लोकसभा के स्पीकर किसके द्वारा? तो लोकसभा के सभी सदस्य, लोकसभा के सभी सदस्य द्वारा चुने जाते हैं, सिंपल सा है। स्पीकर और डिप्यूटी स्पीकर दोनों, स्पीकर और डिप्यूटी स्पीकर, डिप्यूटी स्पीकर दोनों चुने जाते हैं, याद रखिएगा, दोनों चुने जाते हैं। अब जरा बताना कि लोकसभा स्पीकर का शपथ ग्रहण कौन करवाता है? शपथ ग्रहण कौन करवाता है? जल्दी, इनका शपथ ग्रहण कौन करवाता है? देखिए कौन जवाब देगा। इनका शपथ ग्रहण कौन करवाता है? तो इनका शपथ ग्रहण आपको याद होगा, नहीं होता है, नहीं होता है। As a member of parliament Lok Sabha के शपथ लेते हैं। हाँ, प्रोटेम स्पीकर होता तब उनका शपथ कौन दिलाता? तब राष्ट्रपति, तब राष्ट्रपति, ठीक है, याद रखना बिल्कुल, तब राष्ट्रपति। नेक्स्ट की बात करें, भारतीय राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम का उर्दू अनुवाद किसने किया था? Who did the Urdu translation of the Indian national song Vande Mataram? Bankim Chandra Chatterjee, Arif Mohammad Khan, Aurobindo Ghosh, Mohammad Iqbal. Question number fourteen, चौदह। चलिए जल्दी। तो आप देखोगे कि भारतीय राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम का उर्दू अनुवाद आरिफ मोहम्मद खान ये लिखते हैं आनंद मठ, आनंद मठ में। क्या बच्चे आनंद मठ में याद आ रहा है बच्चे, याद है? तो आनंद मठ, मोहम्मद इकबाल सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा। अरबिंदो घोष ट्रांसलेट करते हैं किस भाषा में? अंग्रेजी में। आइए देखिए, तो अरबिंदो घोष ने इस गीत का अंग्रेजी में ट्रांसलेट किया है और आरिफ मोहम्मद खान ने उर्दू में ट्रांसलेट किया। याद रहेगा, याद रहेगा। तो उर्दू पूछेगा तो कौन? आरिफ मोहम्मद खान, और अंग्रेजी पूछेगा तो अरबिंदो घोष, ठीक है। नेक्स्ट, शेख ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की दरगाह कहां स्थित है? Ajmer, Delhi, Agra, Mumbai. Question number पंद्रह, do it fast. हाँ अंजलि जी, अंग्रेजी में अरबिंदो। चलिए अब देखो क्या होगा कि शेख ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी दिल्ली। पता आप कैसे गलती करते हो? आपको याद होगा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को समर्पित कुतुब कुतुब मीनार, कुतुब मीनार, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को समर्पित कुतुब मीनार का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने कहां कराया था? दिल्ली में कराया था, दिल्ली में कराया था मेरे भाई। क्यों गलती करते हो, क्यों गलती करते हो जरा मुझे बताओ, है ना। तो फतेहपुर सीकरी में शेख सलीम चिश्ती का मकबरा है। जो आप आगरा जा रहे हो ना, वो शेख सलीम चिश्ती है। सम्राट अकबर ने 1571 और 1580 के बीच सूफी संत सलीम चिश्ती के सम्मान में मकबरा बनवाया था। तो आगरा में जो देख रहे हो वो, या फतेहपुर सीकरी में देख रहे हो, वो शेख सलीम चिश्ती है। क्या है मेरे भाई? शेख सलीम चिश्ती है, याद रखिएगा, ठीक है, गलती मत करिएगा। भारत में इस्पात संयंत्रों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? आइए, दुर्गापुर रूस, राउरकेला ब्रिटेन, बोकारो जर्मनी, भिलाई रूस। क्वेश्चन नंबर 16, जल्दी। तो आप देखोगे कि भारत में इस्पात संयंत्रों के संदर्भ में कई बार पढ़ा है, देखो पढ़ाया हुआ है कि नहीं है भाई, पढ़ाया हुआ है, गलती क्यों करते हो? भिलाई रसिया, बेरू भीरू राज दुबे लिखो ना, देख लो, बेरू भीरू राज दुबे, मतलब ब्रिटेन रूस के मदद से, सॉरी बोकारो रूस के मदद से, बोकारो रूस के मदद से, भिलाई रूस के मदद से, ये करेक्ट है। राउरकेला जर्मनी के मदद से, ये इधर आ गया। दुर्गापुर ब्रिटेन के मदद से, तो ये इधर आ गया, देख लो, ये तो है, है कि नहीं? आ जाओ आगे। कौन चिपको आंदोलन के नेता थे? Which of the following was the leader of the Chipko movement? <clears throat> Lakshmi Sehgal, Gaura Devi, Medha Patkar, Sarla Devi. Question number 17। चलिए, तो आप देखोगे कि चिपको आंदोलन के नेता की बात करें, गौरा देवी। आपको याद होगा चिपको आंदोलन 1973 में शुरू हुआ है, कहां? उत्तराखंड के चमोली से। अब बताओ किसने शुरू किया था चिपको मूवमेंट? चिपको मूवमेंट किसने शुरू किया था? गौरा देवी तो याद है, किसने शुरू किया था? गौरा देवी के अलावा कौन थे जरा बताइएगा। आपको याद होगा मेधा पाटेकर, नर्मदा बचाओ आंदोलन, नर्मदा बचाओ आंदोलन से जुड़ी है, है ना? अरे याद होगा सुंदरलाल बहुगुणा, सुंदर लाल बहुगुणा, है ना, जिनकी मृत्यु हो गई, सुंदरलाल बहुगुणा, याद रखिएगा। तो चिपको आंदोलन में महिला और पुरुष दोनों ने भूमिका निभाई है, जिनमें गौरा देवी, सुदेशा देवी, बचनी देवी, चंडी प्रसाद भट्ट और सुंदरलाल बहुगुणा थे। ठीक है, next, good economics for hard times पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of the book good economics for the hard times? Amartya Sen, Raghuram Rajan, Jayanti Ghosh, Abhijit Banerjee. Question number 18। चलिए जल्दी, तो आपको मैं बता दूं good economics for hard times पुस्तक के लेखक की बात करें अभिजीत बनर्जी। कौन है मेरे भाई? अभिजीत बनर्जी, जिन्हें 2019 में नोबेल मिला है, जिन्हें 2019 में नोबेल मिला है। क्या मिला है? नोबेल मिला है। क्या मिला है मेरे भाई? नोबेल मिला है, याद रखिएगा। ठीक है, और उन्नीस सौ अंठानवे में अमर्त्य सेन को नोबेल मिला था, याद रखिएगा। नेक्स्ट, निंद्रा के अध्ययन को हम क्या कहते हैं? ऑनिरोलॉजी, कैलोलॉजी, हैप्नोलॉजी या इक्थियोलॉजी? क्वेश्चन नंबर 19। चलिए बताओ जल्दी, क्या हो गया? संख्या कम हो रहा है क्यों? ना समझ में आ रहा है क्या? तो निद्रा के अध्ययन को हैप्नोलॉजी, ऑनिरोलॉजी सपनों के अध्ययन को, ओह, कैलोलॉजी सुंदरता के अध्ययन को, क्या बात है, और इक्थियोलॉजी मछलियों के अध्ययन को। आपके सामने देख लो, क्लीन बोल्ड होंगे ऑनिरोलॉजी के सामने। तो भाई नींद बोला है, सपना नहीं। अच्छा, हमें लग रहा है कुछ लोग ऑनिरोलॉजी लगा रहे हैं, सर सोएंगे तभी तो नींद आएगी, और नींद आएगी तो सपना देखेंगे, तो सपना में सजना सजनों में ऐसा ऐसा है क्या? गलती मत करियो, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट। खेल का विषय भारतीय संविधान के किस सूची के अंतर्गत आता है? अवशिष्ट सूची, समवर्ती सूची, संघ सूची, राज्य सूची। क्वेश्चन नंबर 20। चलिए जल्दी जरा बताओ। तो आप देखो, खेल का विषय भारतीय संविधान की किस सूची में? अरे बहुत आसान, समवर्ती सूची में। क्यों भाई? राज्य भी प्रमोट करता है, केंद्र भी प्रमोट करते हैं। समवर्ती सूची कहां से लिया गया? सर ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। समवर्ती सूची में कितने सब्जेक्ट हैं? सर पहले 47 था, अभी 52 है। सर किसमें है? सातवीं अनुसूची में है, है ना, सेवेंथ शेड्यूल में है। आ जाओ नेक्स्ट। प्रसाद योजना, प्रसाद का फुल फॉर्म ये आपके सामने, और किस मंत्रालय के तहत शुरू की गई? विदेश मंत्रालय, पर्यटन मंत्रालय, जल शक्ति मंत्रालय, संस्कृति मंत्रालय, क्वेश्चन नंबर 21। चलिए जल्दी बताओ क्या होगा। तो आप देखोगे कि प्रसाद योजना की बात करें तो यह पर्यटन मंत्रालय से शुरू किया गया है। किसके द्वारा? पर्यटन मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। सर प्रसाद योजना भारत सरकार द्वारा शुरू की गई योजना जिसके तहत देश के पर्यटन इंफ्रास्ट्रक्चर को विकास करना है। केंद्र सरकार ने 2014-15 में प्रसाद योजना की शुरुआत की थी, ठीक है। इस योजना के तहत उत्तराखंड में गंगोत्री, यमुनोत्री, झारखंड, मध्य प्रदेश में अमरकंटक, झारखंड में पारसनाथ को शामिल किया गया है। अब इसकी संख्या 41 हो गई, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस मुख्यमंत्री के पिता महाराजा थे? वसुंधरा राजे, अमरिंदर सिंह, दोनों या कोई नहीं? क्वेश्चन नंबर 22। चलिए, which of the following chief ministers father was Maharaja? किस मुख्यमंत्री के पिता महाराजा थे? क्वेश्चन नंबर 22, 22। तो मैं आपको बता दूं, दोनों, दोनों के पिता महाराजा थे, दोनों के पिता महाराजा थे, ठीक है। अब ये देखो, वसुंधरा राजे पहले, जिनका जन्म 8 मार्च उन्नीस सौ तिरपन को मुंबई में हुआ। विजय राजे सिंधिया और जीवाजीराव सिंधिया, ग्वालियर के महाराजा सिंधिया साहिब मराठा परिवार के सदस्य की एक बेटी, जो राजस्थान के मुख्यमंत्री रह चुकी थी, राजस्थान के मुख्यमंत्री रह चुकी थी। आगे अमरिंदर सिंह महाराजा यादवेंद्र सिंह और पटियाला की महारानी मोहिंदर कौर के बेटे, जो फुलकिया राजवंश से संबंधित है, जो पंजाब के, पंजाब के सीएम रह चुके हैं, जो अभी हाल ही में बीजेपी ज्वाइन कर लिए, हाल ही में बीजेपी ज्वाइन कर लिए, याद रखिएगा। नेक्स्ट, कोसी नदी का प्राचीन नाम क्या है? What is the ancient name of Kosi river? Kaushiki, Kaushitki, Kubha, Karnali. Question number 23। चलिए जल्दी, तो आप देखोगे कोसी नदी का प्राचीन नाम क्या है? कौशिकी। कोसी नदी को क्या बोलते हैं? सौरभ बिहार, बिहार का शोक, सौरभ बिहार, सौरभ बिहार। ये कहां से निकलती है? तो ये नेपाल से निकलती है। कहां से निकलती है? नेपाल से। और ये गंगा की ट्रिब्यूटरी है, गंगा की सहायक नदी है। क्या है? गंगा की सहायक नदी है, याद रखिएगा, ठीक है। कुरुबा देख रहे हो ना, ये कुबा, ये काबुल के पुराना नाम, जो काबुल नदी है उसके पुराना नाम, ठीक है। काबुल का पुराना नाम क्या है? कुभा है। आ जाओ आगे। मीट्रिक हॉर्स पावर में कितने वाट्स होते हैं? How many watts are there in a metric horse power? 726, 36, 46, 846, question number 24। चलिए जल्दी, मजा आ रहा है, मजा आ रहा है ना? ये संडे का है, जो संडे को ब्रेक मिलता है ना आपको, उसी की तैयारी है, उसी की तैयारी है। जो आप सोच रहे होंगे सर आज क्या हो गया, संडे को समय मिलता है ना, जो क्लास ना होता, मंडे को बिल्कुल फ्रेश होके आते हैं, उसी की तैयारी है। अब क्या करूं, हंड्रेड परसेंट अनूप सिंह का जवाब सात सौ छत्तीस, सात सौ छत्तीस, क्या बात है। देख लो ये आपके सामने है। क्या कहेंगे, हॉर्स पावर है, क्या है? आज तक आपने देखा होगा एचपी, मीट्रिक एचपी होता है क्या? मीट्रिक एचपी लगा होता है क्या? इसीलिए बच्चे हमसे गुस्सा करते हैं, इसीलिए बच्चे हमसे नाराज हो जाते हैं, और कोई कारण नहीं है कि सर आप तो क्या कराते हो समझ नहीं आता। भाई क्या करूं, ऐसे ही सवाल पूछे जाते पूछे जा रहे हैं, अब चीजें बदल रही है। देखो, उपयोग की जाने वाली दो सामान्य परिभाषाएं हैं, एक यांत्रिक अश्वशक्ति जो लगभग सात सौ छियालीस वाट होता है और एक मीट्रिक अश्वशक्ति लगभग सात सौ पैंतीस दशमलव पांच जो सात सौ छत्तीस के आसपास। दो होता है, याद रखिएगा बिल्कुल, ठीक है। एक मैकेनिकल हॉर्स पावर जो सात सौ छियालीस है और मीट्रिक हॉर्स पावर जो सात सौ छत्तीस के आसपास है, ठीक है। नेक्स्ट, भारत में शहरी क्षेत्रों में प्रति व्यक्ति प्रतिदिन औसत कैलोरी की आवश्यकता क्या है? इक्कीस सौ, बाईस सौ, तेईस सौ, चौबीस सौ, क्वेश्चन नंबर पच्चीस। चलिए जल्दी, ऐसे क्वेश्चन नहीं मिलेगा मेरे भाई, सब सीधे कराते हैं। आप यूट्यूब में सर्च कर लो, सब सीधे क्वेश्चन कराते हैं, आपको कोई ऐसा पढ़ाएगा ही ना। जो बच्चे जुड़े हैं उन्हें पता ही है। देखो ये क्या कहा, अर्बन एरिया इक्कीस सौ कैलोरी, अगर बोलता रूरल या ग्रामीण, रूरल या ग्रामीण, क्योंकि ग्रामीण में गांव में मेहनत करते हैं, फिजिकल वर्क करते हैं, और शहर में बिल्कुल दिमाग यूज करते हैं, ब्रेन यूज करते हैं, तो कम थोड़ा चाहिए ना, फिजिकल वर्क करते ही नहीं, बैठे रहते, इक्कीस सौ कैलोरी याद रखिएगा बिल्कुल। नेक्स्ट, पहला भारतीय संचार उपग्रह कौन था? Chandrayaan, Aryabhata, Bhaskar, Apple, question number छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स। चलिए जल्दी, तो आप देखोगे पहला भारतीय संचार उपग्रह की बात करें वो एप्पल है। हाँ, पहला उपग्रह आप कह सकते हैं आर्यभट्ट है, जो 19 अप्रैल 1975 को यूएसएसआर के मदद से प्रक्षेपित किया गया था, छोड़ा गया था। तो आप एप्पल लगाओगे, क्या लगाओगे? एप्पल लगाओगे, ना कि आर्यभट्ट लगाओगे। क्या होगा? एप्पल लगाना बिल्कुल, ठीक है। तो Apple full form Ariane passenger payload experiment, Apple watch and experimental communication satellite, जिसे 19 जून 1921 को छोड़ा गया था। कहां से? फ्रेंच गुयाना कोरू से, ठीक है, याद रखना बिल्कुल। नेक्स्ट, भास्कर वन और टू, भास्कर वन और टू भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो द्वारा निर्मित दो उपग्रह थे, जिन्हें भारत का पहला लो ऑर्बिट में निम्न कक्षा पृथ्वी अवलोकन उपग्रह बनाया गया, जो 7 जून उन्नीस सौ उन्यासी को छोड़ा गया था, ठीक है। नेक्स्ट, मानव आंख में किस प्रकार का लेंस मौजूद होता है? चलिए, सिलेंड्रिकल, बाइफोकल, कॉन्केव या कॉन्वेक्स, क्या होगा? जल्दी बताओ जरा सा, जल्दी बताओ, डू इट फास्ट. चलिए, क्या होगा? Convex lens, option number D, है ना। क्या होगा? कॉन्वेक्स लेंस, याद रखिए। तो लेंस एक पारदर्शी उत्तल लेंस है मेरे भाई, जो कॉर्निया के साथ साथ रेटिना पर केंद्रित होने के लिए प्रकाश को क्या करता है? अपवर्तित करने में मदद करता है। यह स्केलेरा व्हाइट पार्ट है और ये आइरिस जो आंखों के कलर को डिफाइन करता है, है ना, आंखों के कलर को डिफाइन करता है। और कॉर्निया हम डोनेट करते हैं और रेटिना पर इमेज बनती है, रेटिना पर इमेज बनती है, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट, प्रख्यात बोरोबुदुर का बौद्ध स्तूप कहां स्थित है? जावा में, सुमात्रा में, जापान में, नेपाल में। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, ट्वेंटी एट। चलिए सर, आपने बीएड किस यूनिवर्सिटी से किया था? मेरे भाई मेरठ, चौधरी चरण सिंह, चौधरी चरण सिंह बच्चे। तो आप देखोगे प्रख्यात बोरोबुदुर का बौद्ध स्तूप की बात करें तो ये जावा में, इंडोनेशिया। कहां है? इंडोनेशिया। कहां ये? जावा में, इंडोनेशिया, याद रखिएगा। नेक्स्ट, बोरोबुदुर मंदिर परिसर दुनिया के सबसे महान बौद्ध स्मारकों में से एक है, जो कहां पे? जावा में, इंडोनेशिया में। कहां पे? जावा में, इंडोनेशिया में, याद रख सकते हो। ये खूबसूरत देख रहे हो, बहुत खूबसूरत।
मौका मिलेगा तो जाना और बताना कि सर गए थे, सपने में नहीं, नहीं तो ऑनिरोलॉजी हो जाएगा, सपने में नहीं है ना, ऑनिरोलॉजी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, वन्य जीव संरक्षण के लिए भारत का पहला अनुवांशिक बैंक किस शहर में उद्घाटन किया गया? नई दिल्ली, कोलकाता, हैदराबाद, भोपाल। क्वेश्चन नंबर 29। चलिए आपको याद बता दूं क्या जो 10 क्वेश्चन मिलेंगे वो जो ऑप्शन बिना ऑप्शन के वो जीआई टैग है। जो 10 क्वेश्चन है ना, जो वन लाइनर, वो जीआई टैग है, याद रखिएगा। तो वन्य जीव संरक्षण के लिए भारत का पहला अनुवांशिक बैंक की बात करें तो यह हैदराबाद में, जहां डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की जांच की जाती है, मूसी नदी के किनारे, मूसी नदी के किनारे, याद रखिएगा। हैदराबाद में Rajiv Gandhi stadium, cricket stadium जो है, कल मैच हुआ था, इंडिया ने जबरदस्त तरीके से हराया है ऑस्ट्रेलिया को। आगे देखिए, तो वन्य जीव संरक्षण के लिए भारत के पहले आनुवांशिक बैंक का उद्घाटन हैदराबाद में किया गया। कहां पे? हैदराबाद में किया गया, याद रखिएगा। नेक्स्ट आ जाओ, बहुत आसान, मैच ऑफ द फॉलोइंग, मिल, मिलाइए, कूटिए। Vinegar, citric acid, orange, oxalic acid, tamarind, acetic acid, tomato, tartaric acid. Question number 30। चलिए कूटिए या कुटाइए, क्या होगा जल्दी, बहुत आसान, कूट देते हैं। एक है 3 सिरका एसिटिक एसिड, बी का 1 खट्टा सिट्रिक एसिड, इमली टार्ट्रिक एसिड और टोमेटो ऑक्सैलिक एसिड। आसान तो है, निकल गया, सोचना नहीं था बिल्कुल, है ना। नेक्स्ट, ये देखो आपके लिए लिख दिया ताकि याद भी रहे। कौन सी झील कजाकिस्तान में स्थित है? Balkhash, Victoria, Baikal, Pangong. Question number 31, 31। चलिए जल्दी, तो मैं आपको बता दूं कौन सी झील कजाकिस्तान में है, तो बालखस, बैकाल रसिया, जिस गहरा आयतन के हिसाब से सबसे बड़ा है ना, ठीक है, याद रखिएगा बिल्कुल। अब ये देख लो कि बालखस कजाकिस्तान में, बैकाल रूस में, पैगोंग तिब्बत में, विक्टोरिया अफ्रीकन झील है। ये चार सवाल, ये चार सवाल का जवाब आपके सामने ये रहा। नेक्स्ट, पृथ्वी के बाद दूसरा सबसे सघनतम ग्रह कौन सा है? Which is the second densest planet after earth. मजेदार सवाल है, देखना गलती मत करियो। चलिए जल्दी, विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में, अरे कहां जा रही हो? ऑस्ट्रेलिया। तो पृथ्वी के बाद दूसरा सबसे सघनतम की बात करें मंगल है, देख लो क्या होगा, मंगल। ठीक है, ओ सॉरी माफी चाहेंगे, ओह सॉरी गाइस, बुध, मरकरी, वही तो मैं सोचूं मरकरी, ठीक है, मार्स नहीं होगा बच्चे, माफी चाहेंगे, मरकरी क्या होगा, मरकरी। देखो कैसे, तो सौर मंडल के सबसे गर्म ग्रह शुक्र है और पृथ्वी के बाद बुध दूसरा सबसे बड़ा डेंसेट है, सघनतम ग्रह है। मंगल सूर्य से चौथा तथा सौर मंडल में दूसरा सबसे छोटा है। सौर मंडल में दूसरा सबसे छोटा, सबसे छोटा कौन है? तो सबसे छोटा आपको याद होगा बुध है, ठीक है, याद रखिएगा बिल्कुल। नेक्स्ट, भारत में द्विस्तरीय पंचायत राज प्रणाली का प्रस्ताव किसने किया था? The two tier Panchayati Raj system in India was proposed by the Balwant Rai Mehta, Ashok Mehta, Royal Commission, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 33। चलिए अनामिका जी कहां कंफ्यूज किए, मैंने अपनी गलती वापस करी ना तुरंत। तो भारत में टू टीयर सिस्टम की बात करें, अशोक मेहता कमेटी जो 1977 में, और ये थ्री टीयर थे, ये थ्री टीयर बलवंत राय मेहता समिति, ठीक है, थ्री टीयर जो उन्नीस सौ उनसठ में पहली बार राजस्थान में लागू किया गया था, याद रखना बिल्कुल। किस वायसराय के समय रॉलेट एक्ट पास हुआ था? Lord Hardinge second, Lord Chelmsford, Lord Reading, Minto second. Question number 34। चलिए जल्दी, डू इट फास्ट। तो आपको याद होना चाहिए कि रॉलेट एक्ट की बात करें लॉर्ड चेम्सफोर्ड, तो चेम्स 1916 के बाद जितनी भी घटनाएं घटी हैं देख लो, चंपारण, खेड़ा, अहमदाबाद, रॉलेट एक्ट, खिलाफत आंदोलन, जालियांवाला बाग हत्याकांड, ये सब के सब चेम्सफोर्ड के समय में, सब के सब चेम्सफोर्ड के समय में, याद रखिएगा बिल्कुल, ठीक है। नेक्स्ट, भारत का पहला शूद्र शासक कौन था? Who was the first Shudra king of India? Chandragupta Maurya, Ajatashatru, Devagupta, Mahapadmananda. Question number 35। चलिए, हाँ 1916 से 21 बिल्कुल करेक्ट है, 1916 से 21, 21 के बाद रीडिंग आ जाते हैं, 21 के बाद लॉर्ड रीडिंग आ जाते हैं। तो भारत का पहला शूद्र शासक महापद्मनंद, यानी नंद डायनेस्टी, नंद डायनेस्टी, और अंतिम शासक घनानंद, जिसे किसने मार दिया? चंद्रगुप्त मौर्य ने, ठीक है। नेक्स्ट, कौन सदिश राशि नहीं है? Which of the following is not a vector? Energy, force, momentum, acceleration. Question number 36। चलिए जल्दी। हाँ, इन्होंने कलिंग को जीतकर एकराज की उपाधि ली, क्या बात है, बहुत बढ़िया।
तो आपको याद होगा सदिश राशि कौन नहीं है? ऊर्जा, फोर्स, मोमेंटम, एक्सेलरेशन। तो भाई सदिश क्या है? सदिश ऐसी मात्रा जिसमें पूरी तरह से परिमाण और दिशा दोनों वर्णित है, दोनों वर्णित है। तो एग्जाम्पल क्या है इसका? विस्थापन है, देख लो, डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, फोर्स, ये सब क्या है? सदिश राशि है। सब क्या है? सदिश राशि है, याद रखिएगा। नेक्स्ट, राजीव गांधी खेल रत्न का नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कब रखा गया? याद रखिएगा, ये सवाल आपके पेपर में दिखेंगे आने वाले समय में, नोट कर लेना बिल्कुल, क्योंकि बहुत बड़ा चेंजेस है ये। तो when has Rajiv Gandhi Khel Ratna been renamed as Major Dhyanchand Khel Ratna award? Question number सैंतीस, बताइए क्या होगा जल्दी। तो क्या होगा, कब किया गया? 6 अगस्त 2021 को। आप 29 अगस्त मत लगा देना, ये खेल दिवस है, लालच में आप लालच में मत लगा देना, खेल दिवस के लालच में लगा दिया। देखो किरण कुमार ने लगा दिया, किरण कुमार ने लगा दिया, पवन जी ने लगा दिया, मुझे पता है ना, मार्कस मिंज ने लगा दिया। पता है ना बच्चे कहाँ गलती करते हैं भाई, यही गलती आपसे सीटर करा लेता है। 29 अगस्त देखा, मुंह में बेटा, मुंह में लड्डू फूटा और क्लीन बोल्ड हो गए। तो 6 अगस्त को याद रखिएगा। पांचवीं बौद्ध संगीति किस स्थान पर आयोजित की गई? Burma, Sri Lanka, Kashmir, Patna. Question number 38, जल्दी। ये ग्रुप डी में आया था, देखो धीरज, धीरज पटेल ने कह दिया ग्रुप डी में आया था, आया था ना, सोचो ग्रुप डी में आया है, ग्रुप डी में आया है, देख लो। बताओ, अनामिका भी कह रही है रेलवे में आया है, सोच लो, वही तो मैं कह रहा हूं। देखो ऑब्जर्वेशन गलत है भाई। जब मैं रेलवे में पढ़ाता था बच्चों को हूबहू बता देता था, ये सवाल आएगा बच्चा देख लेना, और बताओ ऐसा हूबहू आता था। मैं जब 10 बजे पढ़ाता था, आपको याद होगा कि जिस दिन सुबह 10 बजे मैंने पढ़ाया है एक सवाल और हूबहू सेम डे उसी दिन के पेपर में आपको दिखा है। अगर आप रेगुलर मेरे से जुड़े होंगे 10 बजे वाली क्लास में याद होगा आपको, है ना। चलिए आ जाओ नेक्स्ट, क्या होगा? बर्मा। तो कहां हुआ है? बर्मा। कहां पर? बर्मा। चार कहां होता है? आरवीपी के, यानी राजगिरा, वैशाली, पाटलिपुत्र, कुंडलवन, कश्मीर, और ये पांचवा बर्मा में। नेक्स्ट, तो पांचवें बौद्ध संगीति बर्मा के राजा मिंडन के तत्वावधान में 1871 में मांडले बर्मा में हुआ था। और आपको याद होगा मांडले में किन्हें रखा गया था? बाल गंगाधर तिलक को, बीजी तिलक को, मांडले जेल में, पहले पत्रकार थे।
Thank you Juhi ji, है ना। चलो आ जाओ नेक्स्ट की बात करें। भारत में किस राज्य ने अधिकतम संख्या में उप प्रधानमंत्री प्रदान की है? Which state in India has given the highest number of deputy prime ministers? Maharashtra, उत्तर प्रदेश, Bihar, Gujarat. Question number 39, 39। चलिए जल्दी, तो आप देखोगे कि भारत में किस राज्य ने अधिकतम संख्या में उप प्रधानमंत्री प्रदान की है। प्रधानमंत्री मत लगाना, प्रधानमंत्री होता तो उत्तर प्रदेश, उप प्रधानमंत्री गुजरात। यूपी तब होगा जब केवल आपके क्वेश्चन में प्रधानमंत्री रहे या उप प्रधानमंत्री की बात किया है, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट। तो वल्लभ भाई पटेल, मोरारजी देसाई, चरण सिंह, जगजीवन राम, यशवंतराव चौहान, देवीलाल और लालकृष्ण आडवाणी, यानी कितने उप प्रधानमंत्री हुए? 1, 2, 3, जगजीवन राम 4, यशवंतराव चौहान 5, 6 और 7। यानी कुल मिलाकर डिप्यूटी पीएम की बात करें तो 7 डिप्यूटी पीएम, 7 डिप्यूटी पीएम लास्ट आडवाणी जी हैं, लास्ट आडवाणी जी हैं, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट चलिए मिलाइए कूटिए, एक तरफ कंट्री एक तरफ कैपिटल। आइए, बहुत पढ़े होंगे। Tajikistan, Ashgabat, Turkmenistan, Dushanbe, Kazakhstan, Tashkent, Uzbekistan, Astana. Question number 40। आइए जूही जी, इसलिए तो मैंने कहा सवाल पढ़िए, ऑप्शन के पीछे मत भागिए, क्वेश्चन पढ़िए। अगर आप क्वेश्चन पढ़ेंगे बिल्कुल करेक्ट होगा। तो बहुत आसान, option number 2 is correct, option number B is correct. कैसे? तजाकिस्तान का दुशांबे, तुर्कमेनिस्तान का अश्गाबात, कजाकिस्तान का ताशकंद, सॉरी कजाकिस्तान का अस्ताना, उज्बेकिस्तान का ताशकंद। यहीं पे शास्त्री जी की मृत्यु हुई थी 1966 में, ताशकंद फाइल मूवी आई थी, बिल्कुल, है ना। चलिए, तो ये मैंने आपके लिख दिया सामने, देश, राजधानी और करेंसी, याद रहेगा। स्क्रीनशॉट ले लो और लाइक ठोक दो यार, कम से कम इतना एफर्ट करते हैं, लाइक तो बनती है कम से कम, जितना बच्चा है 100% लाइक करनी चाहिए। करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए बताओ मित्रों, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, होना चाहिए ना। चलिए, हाँ भाई, अस्ताना या नूर सुल्तान नजरबायेव, वहां के सुल्तान थे, उनके नाम पर रखा गया नूर सुल्तान, बिल्कुल करेक्ट है। आ जाओ आगे। चलिए जीआई टैग देखते हैं, कौन 10 जीआई टैग में 10 में 10 लेकर आता है, 10 में 10 लेकर आता है, 10 में 10 लेकर आता है। आ जाओ, सोहराई खोबर पेंटिंग, आइए क्या होगा, जल्दी। सोहराई खोबर पेंटिंग, तो सोहराई खोबर पेंटिंग की बात करें झारखंड। सोहराई खोबर पेंटिंग कहां? झारखंड, ठीक है। नेक्स्ट है ना, चलो आ जाओ। पलानी पंचामृतम प्रसाद, क्वेश्चन नंबर टू, ये कहां होगा? पलानी पंचामृतम प्रसाद आपको याद होगा, तमिलनाडु। पलानी पंचामृतम प्रसाद कहां पे? तमिलनाडु। कहां है? तमिलनाडु। देखते जाओ, आगे बढ़ो। खेज मिठाई, हरमल मिर्च और मंडोली केला, क्वेश्चन नंबर तीन। देख लेना, सवाल बनेंगे इससे भी, सवाल इससे भी बनेंगे जीआई टैग से। तो मैं आपको देख रहा हूं, एक एक टॉपिक कराते जा रहा हूं इसमें भी, ताकि आपको मैक्सिमम नॉलेज दे सकूं। तो खेज मिठाई, हरमल मिर्च और मंडोली केला की बात करें, गोवा। क्या है? गोवा है। कहां है भाई? गोवा है। नेक्स्ट, कंधमाल हल्दी, क्वेश्चन नंबर चार। चलिए, और याद रखिएगा यूपी महापैक पे डबल वैलिडिटी है, आज, आज भरेगी वो डबल वैलिडिटी। और कल से 27 तारीख है, 27 सितंबर से कल एक बैच आ रहा है UPSSSC PET के लिए, केवल जीके जीएस का, केवल जीके जीएस का, जुड़ना जरूर, ठीक है, बहुत फायदा होगा। कंधमाल हल्दी उड़ीसा, क्या होगा मेरे भाई? कंधमाल हल्दी उड़ीसा। डिंडगुल ताले, क्वेश्चन नंबर पांच, डिंडगुल ताले क्या होगा? जल्दी, डिंडगुल ताले की बात करें तो क्या निकल कर आएगा? तमिलनाडु। डिंडगुल ताले कहां पे? तमिलनाडु। कहां है? तमिलनाडु। नेक्स्ट, इरोड हल्दी, क्वेश्चन नंबर सिक्स। चलिए, तो इरोड हल्दी की बात करें, यह भी कहां? तमिलनाडु। डिंडगुल ताले और इरोड हल्दी कहां पे? तमिलनाडु। जबकि कंधमाल हल्दी कहां? उड़ीसा। कंफ्यूज मत करना, कंधमाल हल्दी उड़ीसा और इरोड हल्दी तमिलनाडु, इरोड हल्दी तमिलनाडु। नेक्स्ट, मखाना मधुबनी पेंटिंग सिलाव खाजा, क्वेश्चन नंबर सात। अभी हाल ही में मखाना के बारे में घोषणा हुआ है, आपको याद होगा। मधुबनी पेंटिंग तो बहुत पहले से है और सिलाव खाजा तो क्या कहने मेरे भाई। तो ये तीनों के तीनों कहां? बिहार। मधुबनी पेंटिंग से निकल जाएगा कहां? बिहार। क्या होगा? बिहार, है ना। नेक्स्ट, टेराकोटा बहुत चर्चा में रहा है। टेराकोटा, टेराकोटा यानी आग में मिट्टी की, आग में पकी मिट्टी की खिलौने, मिट्टी के खिलौने, उसे हम टेराकोटा कहते हैं। क्या कहते हैं? टेराकोटा। ये आपके राज्य गोरखपुर में, आपके राज्य उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में, है ना, ठीक है। नेक्स्ट, कोल्हापुरी चप्पल, क्वेश्चन नंबर नाइन। चलिए, कोल्हापुरी चप्पल, हाँ भाई साहिल लीची भी बिहार, बिल्कुल। तो कोल्हापुरी चप्पल की बात करें, ये दो राज्य, कर्नाटक और महाराष्ट्र, कर्नाटक और महाराष्ट्र, याद रखिए, कर्नाटक और महाराष्ट्र। नेक्स्ट, तिरूर पान का पत्ता और मरयूर गुड़, क्वेश्चन नंबर दस, चलिए बताइए। तो तिरूर पान का पत्ता और मरयूर गुड़ की बात करें तो ये केरल में, कहां है? केरल। कहां है? केरल में। तो ये था आज का सेशन। उम्मीद करते हैं कि धमाकेदार तरीके से मैंने आपसे 40 क्वेश्चन कराए और 10 क्वेश्चन कराए मैंने वन लाइनर, जो धीरे धीरे ये टॉपिक भी आपका कवर होता चला जाएगा। एग्जाम के पहले पूरी तैयारी। सेशन मजा आएगा तो लाइक ठोकना। फिर से मैं बता दूं कि यूपी महापैक पे डबल वैलिडिटी है। डबल वैलिडिटी मतलब 12 महीने के साथ 12 महीने फ्री। ये अभी आपको नहीं लगता मेरे भाई, लेकिन जब आप बैच में आते हो तब आपको लगता है सर ये मैं तो जानता ही नहीं हूं, मैं तो ये जानता ही नहीं हूं। तो जुड़िए इसके साथ और याद रखिएगा कि ये आपको इतने सारे क्लासेस मिलेंगे। यूपी ट्रिपल एस सी जितना एग्जाम कंडक्ट करवाएगी, यूपी पुलिस जितना एग्जाम कंडक्ट करवाएगी, इलाहाबाद हाई कोर्ट, यूपी पीसीएल और यूपी आरवी यूएनएल, ये सब के सब। इसके बाद मैं आपको बता दूं कि मेरे भाई कल से यानी 27 तारीख से, 27 सितंबर से UPSSSC PET के लिए केवल जीके जीएस का, केवल जीके जीएस का बैच आ रहा है, तेजस बैच, जिसमें सारे सब्जेक्ट, गौरव सर आपके करंट अफेयर्स पढ़ाएंगे, मैं हिस्ट्री पढ़ाऊंगा, रंजीत सर पॉलिटी पढ़ाएंगे, मैम साइंस पढ़ाएंगी, सुबह मैं आपकी स्ट्रैटेजी के पढ़ाएंगे, जिससे 50 नंबर आपका कहीं नहीं जाएगा, इधर से उधर भी नहीं, बिल्कुल हूबहू आपके सवाल देखने को मिलेंगे। तो जुड़िएगा जरूर इस बैच में, ठीक है। थैंक यू रत्नाकर, है ना। जुड़िएगा इस बैच में, बहुत फायदा होने वाला है जिनका UPSSSC PET होगा, क्योंकि मात्र करीब करीब चार साढ़े चार सौ रुपए लगते हैं और बहुत फायदा होगा मेरे भाई। लेकिन अगर यूपी महापैक लेकर टेंशन फ्री, कल यूपी पीसीएल का लास्ट फॉर्म भरने का डेट है, तो अगर आप यूपी पीसीएल फॉर्म नहीं भर पाए हैं तो अभी भी टाइम है, आप यूपी पीसीएल का फॉर्म जरूर भरिएगा, ठीक है। ये बैच शुरू हो चुका था 22 सितंबर से। तो मैं आपको बता दूं कि कैसे यूपी महापैक में ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे यूपी में जितने भी एग्जाम है, चाहे वो ऊर्जा 2.0 यूपी पीसीएल के लिए हो या UPSSSC PET के लिए हो या ऑनलाइन टेस्ट के लिए हो, सब आपको देखने को मिलेगा वहां, सब आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। सर कैसे जुड़ेंगे? प्रिंस, आप गूगल पे आइएगा। गूगल पे आने के बाद देखो यहां इस पे क्लिक करेंगे। अब जैसे क्लिक करेंगे इस पे, खुल जा मेरे भाई।
खुल गया। अब यहाँ पे क्लिक करना Adda247, आगे आइए। अब जैसे ही आया देखो ये पहली, इस पे क्लिक करना। अब आपको चाहिए यूपी महापैक, तो इस पे आ जाओ स्टेट एग्जाम में। अब देखो यहाँ जैसे ऊपर उत्तर प्रदेश है, यहाँ पे यूपी का महापैक आ गया। अब यूपी का महापैक आया, अब दिख रहा होगा आपको डबल वैलिडिटी, दिख रहा है ना, डबल वैलिडिटी दिख रहा है यहाँ, देखो इस पे क्लिक करेंगे। अब जैसे क्लिक करोगे यूपी एग्जाम का महापैक दिख रहा है आपको, दिख रहा है ना। अब व्यू ऑफर में जाएंगे, जैसे व्यू ऑफर में जाएंगे देखो दिखा रहा है ग्यारह हजार रुपए। इंटर कूपन कोड, तो कूपन कोड मैंने आपको बताया वाई पांच सौ बावन, क्या है मेरे भाई, वाई पांच सौ बावन। अप्लाई करेंगे। अब जैसे अप्लाई करेंगे देखो कितना हो गया घट के, पच्चीस सौ तीस रुपए। कितना, पच्चीस सौ तीस रुपए। और इस पच्चीस सौ तीस रुपए में चौबीस महीने, कितने महीने, चौबीस महीने, मतलब चौबीस महीने तक यूपी में कोई भी एग्जाम आए उन सब के सारे क्लासेस, साथ में टेस्ट, ऑनलाइन टेस्ट बिल्कुल फ्री मिलेंगे, बिल्कुल फ्री। तो याद रखिएगा, बहुत सारे बच्चे इंतजार करते रहते हैं महापैक का डबल वैलिडिटी के साथ, ठीक है। तो कूपन कोड क्या है, वाई पांच सौ बावन है। क्योंकि पैट के बाद आपको हर हाल में सारे एग्जाम की तैयारी करनी होगी। पैट में स्कोर कार्ड आ जाएगा आपका, इसके बाद फिर क्या करोगे, ठीक है। तो इसमें कल से बैच शुरू हो रहा है, ये भी इंक्लूड होगा। अगर इसके अलावा अगर आप चाहते हो कि सर मैं केवल पैट का बैच ज्वाइन करना चाहता हूं, तो आ जाओ Adda247 में, फिर से सर्च किया हमने, इस पे क्लिक किए। अब यहां पे आके सर्च करना क्या था, तेजस बैच। क्या है, तेजस बैच, है ना, तेजस बैच। जैसे तेजस टाइप किया, देखो आ गया तेजस। अब तेजस बैच जैसे आएगा मेरे भाई, देखो आ गया ना, इसका प्राइस कितना है, तो उन्नीस सौ छियानवे रुपए, उतने पैसा नहीं देने। अब यहां पे कूपन कोड फिर यूज करना है वाई पांच सौ बावन, अप्लाई कर दीजिए। अब देखो ये कितना दिखा रहा है आपको, चार सौ उनसठ रुपए, चार सौ उनसठ रुपए। आप खुद से सोचिए कि चार सौ उनसठ रुपए में आप तेजस बैच ज्वाइन करते हैं, उससे बढ़िया महापैक लेकर जितने भी वैकेंसी आएंगे, यूपी पुलिस तो आएंगे, भरेंगे ही आप, वो जबरदस्त फायदा है ना। लेकिन अगर आपको लगता है सर मैं पहले पैट, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ भी कूपन कोड क्या यूज करना होगा, वाई पांच सौ बावन, ठीक है। उम्मीद करते हैं चीजें समझ में आई होंगी।
ठीक है, चलिए, अगर आपका स-, अगर सारा कोई इन्फॉर्मेशन सही है तो सेशन अच्छा लगा होगा तो लाइक करना, शेयर करना और आप कमेंट जरूर करिए कि सेशन कैसा लगा, तो फिर और इसे बेटर हम बना सकते हैं कि अगर कुछ मिसिंग रहा होगा तो। ठीक है, तो मिलते हैं फिर कल सुबह 9 बजे वाली क्लास में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। थैंक यू, शुक्रिया, जय हिंद।